ओशो, समझो स्रीर्च किमें कॉम्प्लेक्स ते गुंजलां पैदा हुन दिया हान। जे कर स्रीर बिलकुल निर्गुंजल हुए उस्च कोई गुंजल ना हुए, उस्च कोई उल्जन ना हुए, स्रीर के ते कोई अठका ना हुए, तersonि शुध हाल च्छ हुनदै अंतश पर्वेश्ट सहयोगी हो जानदै जे तुसी बहुत करोद करोगे, करोद नूँ परगट कर पाओगे तो ऊस कुरोध जो तपंश्टे गर्मी पैदा होएगी उस्सेरीर दे किसे अंगच गुंचल पैदा कर देगी तो उससी देख कुरोध चीं इस्टीरिया आ सकते हैं, क्रोध जो कोई बिमारी आ सकते हैं, पैच कोई बिमारी आ सकते हैं, अज कल जो सारे तजर्बे चल रहे हैं, हन सेत बाबत, उनना तो पता लगदा है, सौ बिमारीयां, जो कोई पंजाब बिमारीयां, स्रीर्च नहीं हों दियां, मन्च हों दियां, लेकिन मन्दि बिमारियां सरीर्च गुंजल पैदा कर दनी हैं। यह सरीठ तब पड़ी अनुखी जगा है, बड़ी अनुखी गाल है। त्दे तो अनुख वैरी नhi मलूम होएगा। बलके मंदर मलूम होएगा जिदे अंदर परमात्मा बिराजमान है तादे दुश्मन नी मलूम होएगा ये बड़ा सत्थी मलूम होएगा ते तुसी एदे प्रतित्तानवादी होगी क्योंके शरीर तो अड़ा नहीं है पदारत नल बढ़े है तुसी जुद आओ शरीर है फिर भी तुसी इसना अनुखव योग कर सक दियो